नमस्कार, मैं हूं विवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं The Front. पूरा देश उबल रहा है, देश भर में आक्रोश है, लोग सड़कों पर उतर आए हैं, एक बार फिर मोमबत्तियां जलने लगी हैं। हम आप हर तरफ सिर्फ एक ही बात कर रहे हैं, आरोपियों को सजा दो। फांसी की सजा की मांग चल रही है, नेता सवाल उठा रहे हैं, धरने दे रहे हैं। देश का एक एक आदमी, महिला, पुरुष, बच्चे सब सड़कों पे उतर आए हैं। लेकिन प्रियंका रेड्डी के जो रेप के बाद जिन लोगों ने हत्या की, उनके साथ क्या जल्द से जल्द उनको सजा मिलेगी? क्या उनको फांसी की सजा जल्दी से जल्दी मिलेगी? क्या प्रियंका को न्याय इतनी जल्दी मिल पाएगा? ये सवाल हम इसलिए उठा रहे हैं क्योंकि हमारे देश की जो कानून व्यवस्था है, जिस तरीके की न्याय प्रणाली है, उसको देखते हुए ये सारी बातें, ये सारा खटका मन के अंदर उठ रहा है। लेकिन देश की कानून व्यवस्था क्या है, क्या न्याय प्रणाली है, इस पे हम बात करेंगे। उससे पहले आपको बता दें कि जिस तरीके का जघन्य अपराध प्रियंका रेड्डी के साथ हुआ, जिस तरीके का जघन्य अपराध हर मिनट एक लड़की के साथ इस देश में हो रहा है, निर्भया कांड होने के छह साल बाद भी स्थिति जो बनी हुई है, लोगों के अंदर जो डर नहीं है, जो रेपिस्ट हैं वो लगातार वो सीरियल रेपिस्ट बनते जा रहे हैं। हर दिन हर पल एक नई खबर आती है जो सिहरा देती है। आप और हम सिहर जाते हैं, सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि आखिर हम कहाँ जा रहे हैं। उस न्याय प्रणाली और कानून व्यवस्था की जो लचीलापन है, जो लचरपन है, उसको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि बाकी देशों में, जो अन्य देश हैं, अगर वहां इस तरीके के कोई अपराध होते हैं तो उसके लिए क्या प्रावधान होता है। उत्तर कोरिया में आपको मालूम होगा, उत्तर कोरिया एक देश है। उत्तर कोरिया में अगर रेप अगर कोई करता है, तुरंत पकड़ा जाता है और पकड़े जाने के एक सप्ताह के अंदर उसको फांसी दे दी जाती है। इंडोनेशिया में रेप के अपराधी को फांसी की सजा का प्रावधान है और सिर्फ फांसी ही नहीं, इसके अलावे अगर उसके साथ मुरव्वत की जाती है तो मुरव्वत के बाद उसको जो है नपुंसक बना दिया जाता है और उसके अंदर महिलाओं के हार्मोन्स डाल दिए जाते हैं ताकि वो जिंदगी भर इस बात की सजा पाता रहे कि उसने कौन सा अपराध किया। चीन में तो कोर्ट का ट्रायल भी नहीं होता, रेप करने के आरोपी की का मेडिकल चेकअप होता है और रेप की पुष्टि होने के तुरंत बाद उसको सजा दे दी जाती है। पोलैंड जैसा सभ्य देश, यूरोप का पोलैंड आपने नाम सुना होगा, यूरोप के पोलैंड जैसे सभ्य देश में एक रिवाज था कि रेप के आरोपी को सूअरों से कटवाया जाता था, उसको छोड़ दिया जाता था सूअरों के बीच में, जो सूअर उसको नोच नोच कर मार डालते थे। इसमें थोड़ा सा सुधार करके सिर्फ इतना किया गया कि अब जो है उनको नपुंसक बना दिया जाता है।
यूएई, सऊदी अरब में, सऊदी अरब में फांसी का प्रावधान है या फिर उनके सेक्सुअल ऑर्गन्स काट लिए जाते हैं। यूनाइटेड अरब अमीरात में सीधे फांसी की सजा है। ये कुछ आंकड़े मैंने आपको विदेशों के दिए, दूसरे देशों के, जहां रेप जैसे जघन्य अपराध के लिए किस तरह से लोग संजीदगी से तुरंत सजा का प्रावधान किया जाता है। एक हम किस देश में रहते हैं, निर्भया कांड होता है, निर्भया कांड के बाद कानून बनते हैं, एक अलग तरीके से फंड लाए जाते हैं, पूरे देश में राजनीति भी उस पर होती है और पूरे देश के लोग जो है खड़े होते हैं, मोमबत्तियां जलाते हैं। वो मोमबत्तियां आज सात साल के बाद भी जला रहे हैं, जब प्रियंका रेड्डी के साथ एक बार फिर इस तरीके का जघन्य अपराध हुआ है। क्यों? इसके पीछे की वजह क्या है? कहीं ये वजह तो नहीं कि जिस तरीके की लचर न्याय प्रणाली है हमारे यहाँ। आपको बता दें, जल्दी से जल्दी सजा के लिए, जल्दी से जल्दी न्याय देने के लिए हमारे देश में फास्ट ट्रैक कोर्ट का प्रावधान किया गया। अब फास्ट ट्रैक कोर्ट कितनी जल्दी काम करते हैं, कितनी फास्ट हैं हमारे देश के फास्ट ट्रैक कोर्ट, इसकी एक बानगी आपको देते हैं। एक रिपोर्ट की माने तो उस रिपोर्ट के अनुसार सिर्फ 30% ऐसे मामले हैं जिनका निपटारा फास्ट ट्रैक कोर्ट एक साल में कर देती है। फास्ट ट्रैक कोर्ट के लिए ये प्रावधान किया गया कि छः महीने से लेकर के और डेढ़ साल के अंदर फास्ट ट्रैक कोर्ट आरोपी को सजा दे देंगे, न्याय मिल जाएगा लोगों को। लेकिन ये फास्ट ट्रैक कितने फास्ट हैं इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि सिर्फ तीस परसेंट, सिर्फ तीस परसेंट मामलों में ही एक से डेढ़ साल के अंदर सजा मिल पाती है। तीस परसेंट मामले, लगभग इकतीस परसेंट, तीस दशमलव नौ प्रतिशत मामले ऐसे हैं जिसमें लगभग एक से लेकर के तीन साल तक आठ, लगभग आठ नौ परसेंट मामले ऐसे हैं फास्ट ट्रैक कोर्ट में जिनको निपटाने में तो पांच से दस साल तक लग गए हैं। आपको बता दें कि पॉस्को के अंतर्गत, सिर्फ भारत में पॉस्को के अंतर्गत एक लाख साठ हजार मामले दर्ज हैं और इन एक लाख साठ हजार मामलों को निपटाने की जिम्मेदारी फास्ट ट्रैक कोर्ट के पास है। अब अगर ये व्यवस्था है तो उस व्यवस्था में आप समझ सकते हैं कि आरोपियों को कितनी जल्दी सजा मिल पाती है। और दूसरी बात, अगर फास्ट ट्रैक कोर्ट के अंदर सजा मिल भी जाती है, एक महीने, एक साल, डेढ़ साल या दो साल के अंदर अगर उनको कानून सजा दे भी देता है, सजा सुना भी देता है, तो वो उनको सजा सुनाता भर है, मिलती नहीं है सजा, क्योंकि आरोपी के पास ये फैसिलिटी है कि वो हाई कोर्ट चला जाए, सुप्रीम कोर्ट चला जाए, और फिर ये मामला चलते चलते लंबा खिंच जाता है। कई मामलों में तो मानवाधिकार की आवाज़ उठाने वाले लोग भी उठ खड़े होते हैं। आपने देखा होगा निर्भया के मामले में एक, एक आरोपी जो जुवेनाइल था उसके लिए भी लोग खड़े हो गए, मानवाधिकार की, की दुहाई देने वाले लोग खड़े हो गए। अरे सोचो ना, एक आदमी जो सड़क पे रात में रोक करके किसी लड़की का इस हैवानियत, सारी हैवानियत की हदें पार करके जिस तरीके की दरिंदगी करता है, उसके साथ कौन से मानवाधिकार की दुहाई देते हो?
जागो, लोगों को जागना पड़ेगा, आपको जागना पड़ेगा, हमें जागना पड़ेगा, बताना पड़ेगा। लड़कियों को सिर्फ सबला बनाने की बात नहीं है, अपने लड़कों को भी समझाने की ज़रूरत है कि किस तरीके की वो देश में जीते हैं, किस तरीके के संस्कार उनके अंदर होने चाहिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।